Welcome to geology aspirant YouTube channel. So today we going to discuss about texture of sedimentary rock. तो आज हम डिस्कस करेंगे sedimentary rock का texture के ऊपर। जैसे कि हमारा थर्ड वीडियो है sedimentary rock का texture के ऊपर, तो इसको मैं नेमिंग कर रहा हूँ वीडियो नंबर थ्री। इससे पहले हमने वीडियो नंबर वन और टू डिस्कस कर लिया, तो उसको यहाँ पर मैं डिस्कस नहीं करूँगा। तो वो चीज़ आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आपने वो वन और टू वीडियो नंबर मतलब वीडियो नंबर वन और वीडियो नंबर टू अभी तक नहीं देखा तो आप प्लीज़ वो देख लीजिए। और ये वीडियो नंबर थ्री है, उसके बाद यहाँ पर आइएगा। तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं सबसे पहले texture ऑफ इग्नियस रॉक का शेप से, ठीक है। तो एक क्विक ओवरव्यू दे देता हूँ। texture को हमने डिस्कस किया था, texture को हमने दो टाइप में ब्रॉडली क्लासीफाई किया था, clastic texture and non clastic texture. Clastic texture को ही हम बोले थे एक्सोजेनेटिक और नॉन क्लास्टिक को ही बोले थे एंडोजेनेटिक। हमने वीडियो नंबर टू में देखा था क्लास्टिक texture पे, और क्लास्टिक texture का भी हमने size देख लिया था। size के बाद अब आता है टाइम शेप का। मीन्स जब भी हम देखते हैं क्लास्टिक texture तो उसमें सबसे पहले हम देखते हैं sediemts का size. अब हमने sediemts का size तो देख लिया, अब इसके बाद हम देखने वाले हैं sediemts का शेप। मीन्स sediemts जो भी रहेगा रॉक में, मीन्स रॉक sedimentary rock हमें मिल रहा है। Sedimentary rock किससे मिलेगा? sediemts से। sediemts कहाँ से आएंगे? प्री एग्जिस्टिंग रॉक से, वेदरिंग इरोजन के द्वारा sediemts बनेंगे। तो sediemts का शेप क्या रहेगा उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। तो जब भी बात आता है sediemts का शेप का, तो उसको हमने, हमने ब्रॉडली क्लासीफाई किया दो टाइप में। मीन्स दो टाइप में हम उसको डिवाइड कर दिए शेप को, एक है राउंडनेस और दूसरा है स्पेरिसिटी, ठीक है। तो राउंडनेस के ऊपर सबसे पहले डिस्कस करते हैं, उसके बाद स्पेरिसिटी के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो राउंडनेस का मीनिंग क्या है? Roundness refer to the degree of sharpness of of the corners and edges of a grain, ठीक है। जो भी सेडिमेंट्स है या फिर मिनरल ग्रेन है sedimentary rock में, जैसे ये कोई एक sedimentary rock है हमारे पास, इसमें मतलब मल्टीपल sediemts है, उससे मतलब ये रॉक बना। अभी जो इंडिविजुअल ये sediemts एक एक sediemts दिख रहे हैं, जैसे ये sediemts है, ठीक है, जैसे एक ये कोई एक सेडिमेंट है। अभी ये पर्टिकुलर इसका मैं बात कर रहा हूँ, ये sediemts का जो भी एजेस है या फिर जो भी उसका आउटर लाइन है, आउटर लाइन का जो भी एजेस है, कॉर्नर्स है, वो कितना शार्प है, ठीक है, कितना वो शार्प है या फिर वो उसका राउंडनेस क्या है, उसको ही हम बोले राउंडनेस। इस राउंडनेस मीन्स यहाँ पर क्या समझ में आ रहा है, इंडिविजुअल जो भी समझ लीजिए, ये एक मेरे पास सेडिमेंट है। अब sediemts का ये जो एजेस है या फिर कॉर्नर्स है वो कितना शार्प है, उसी को ही हम बोल रहे हैं राउंडनेस, ठीक है। तो यहाँ पर फिर से देखिए, roundness refer to the degree of sharpness, ठीक है, degree of sharpness of the corners, ठीक है। ये देखिए आपको कॉर्नर्स दिख रहे हैं, and edges of a grain, ठीक है, कोई भी ग्रेन का कॉर्नर और एज को ही हम बोल रहे हैं roundness. In case of sedimentary texture. Sedimentary texture का शेप के अंदर हमने देखा दो टाइप में हमने क्लासीफाई किया शेप को, राउंडनेस एंड स्पेरिसिटी। राउंडनेस भी हमने देखा sediemts का जो भी एजेस और कॉर्नर्स का उसका शार्पनेस को ही हम बोल रहे हैं राउंडनेस, ओके। तो अब राउंडनेस तो यहाँ तक इसका डेफिनेशन हम समझ गए, बट राउंडनेस को भी डिफाइन करने के लिए कुछ टर्म्स यूज किए जाते हैं, well rounded and poorly rounded, ठीक है। अब वेल राउंडेड का मीनिंग क्या है उसका डेफिनेशन थोड़ा सा देखते हैं। तो बहुत सिंपल है, if the corners and edges of a grain are smooth. तो यहाँ पर बात हम स्पेशली हमने मतलब राउंडनेस का जो भी हमने डेफिनेशन देखा था वहाँ पर भी हमने बोला था कॉर्नर और एजेस के ऊपर कहीं ना कहीं हम बात करेंगे, means sharpness of corner and edges का ऊपर हम यहाँ पर डिस्कस किए थे राउंडनेस में। मीन्स राउंडनेस में हम देख रहे हैं कोई भी जो भी इंडिविजुअल जो भी ग्रेन है या फिर sediemts है उसका राउंडनेस हम बोल रहे हैं। राउंडनेस मीन्स यहाँ पर हम बोल रहे हैं कॉर्नर्स का जो भी शार्पनेस रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने उसको एक टर्म में मतलब डिफाइन करने को ट्राई किया वेल राउंडेड। वेल राउंडेड हम हम कब बोलेंगे कोई भी सेडिमेंट्स को, जब उसका कॉर्नर और या फिर उसका एजेस जो रहेंगे स्मूथ रहेंगे, मीन्स ये तभी हम उसे बोलेंगे वेल राउंडेड। स्मूथ मीन्स आप ज़्यादातर आपको इस टाइप में दिखेगा, मीन्स ये कोई ग्रेन इस टाइप में, तो इसको क्या हम बोलेंगे वेल राउंडेड? कभी नहीं, क्योंकि इसका कॉर्नर स्मूथ नहीं है, ठीक है, ये देखिए स्मूथ नहीं है या फिर एजेस उसका स्मूथ नहीं है, तो इस टाइप में रहेगा तो उसे ही हम बोलेंगे वेल राउंडेड, ठीक है। तो वेल राउंडेड बहुत ईजी है, तो होप आई होप आप सबको समझ में आ गया होगा। उसका जो नेक्स्ट टर्म है पोरली राउंडेड। तो राउंडनेस को हमने मतलब डिफाइन करने के लिए दो टर्म यूज किया, वेल राउंडेड जिसमें स्मूथ रहेगा कॉर्नर्स और edges of grain, but in case of poorly rounded यहाँ पर क्या होगा देखते हैं। If the corners and edges of a grain, यहाँ पर क्या होगा, कोई भी एक ग्रेन का कॉर्नर और एज क्या रहेगा, शार्प एंड एंगुलर, ठीक है। But in case of well rounded वहाँ पर स्मूथ था, बट यहाँ पर पोरली राउंडेड में क्या रहेगा, शार्प रहेगा और एंगुलर रहेगा, मीन्स ये इस टाइप में रहेगा, मीन्स यहाँ पर कहीं पर भी आपको मतलब राउंडनेस देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर पूरा शार्पनेस दिखेगा आपको और यहाँ पर एंगुलरिटी भी देखने को मिलेगा। अगर ये चीज़ आपको देखने को मिलता है कॉर्नर और एजेस में कोई भी सेडिमेंट्स का, तो अगर उसको अकॉर्डिंग टू आप राउंडनेस में अगर टर्म देना चाहते हो तो आप उसको बोल सकते हो पोरली राउंडेड। तो पोरली राउंडेड हम कम बोलेंगे simply if the corners and edges of a grain are sharp and angular then it is called poorly rounded. तो पोरली राउंडेड कब बोलेंगे, जब भी कॉर्नर्स और एजेस जो रहेगा शार्प रहेगा और एंगुलर रहेगा, तो उसी को ही हम बोलेंगे पोरली राउंडेड। तो शेप का पहला जो हमने शेप को दो टाइप में क्लासीफाई किया था, पहला हमने क्लासीफाई किया था राउंडनेस, तो उसको हमने देख लिया। अब देखते हैं स्पेरिसिटी। अब स्पेरिसिटी का मतलब थोड़ा सा देखते हैं उसका मीनिंग क्या है। जिसे हमने राउंडनेस में देखा कि कॉर्नर और एजेस का हम मतलब बात कर रहे हैं, शार्पनेस और degree of sharpness of corner and edges, उसी को ही हम बोल रहे थे राउंडनेस। बट स्पेरिसिटी यहाँ पर क्या है, it is defined as the as the extent to which the particle approach as sphere. Means यहाँ पर बात हो रहा है कोई पार्टिकल स्पीयर में कितना अप्रोच हो रहा है, मीन्स कितना वो स्पेरिसिटी दिखा रहा है, ठीक है। मीन्स कोई भी जो भी मतलब पार्टिकल है वो कितना स्पेरिकल है, उसी हम बोल रहे हैं स्पेरिसिटी, ठीक है। फिर से देखिए, it is defined as the extent to which a particle approach to sphere, ठीक है। स्पीयर के कितना नियर अबाउट वो दिख रहा है, उसका अपीयरेंस या फिर शेप कितना स्पीयर के अकॉर्डिंग है, उसी को ही हम बोले स्पेरिसिटी, ठीक है। But in case of angularity, मतलब in case of roundness, sorry not angularity, angularity हम पोरली राउंडेड में बोल रहे थे, ठीक है। एंगुलर दिख रहा था हमें कॉर्नर्स और edges. But in case of roundness, जब हम बात करते हैं राउंडनेस का, तो वहाँ पर हम क्या देखते हैं, एजेस और कॉर्नर्स का हम देखते हैं शार्पनेस। बट यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, कितना राउंडेड है, ठीक है। इन केस ऑफ स्पेरिसिटी ये कितना मतलब स्पीयर के तरह ये अप्रोच है। अब स्पीयर क्या रहता है, वो राउंडेड होता है, मीन्स कहीं ना कहीं यहाँ बोल रहे हैं राउंडेड के राउंडनेस के तरफ, मतलब ये कितना राउंडेड है इसका बाहर का edges. But in case of roundness वहाँ पर हम क्या देख रहे थे, उसका कॉर्नर्स और एजेस कितना शार्प है। बट स्पेरिसिटी में हम देख रहे हैं वो कितना स्मूथ है, मतलब कितना वो स्पीयर की तरफ अप्रोच हो रहा है, कितना स्पीयर की तरफ वो अपीयर हो रहा है, ठीक है। तो इसको भी डिफाइन करने के लिए, जिसे हमने राउंडनेस को डिफाइन करने के लिए कुछ टर्म यूज किया था well rounded and poorly rounded, उसी तरह स्पेरिसिटी को भी डिफाइन करने के लिए कुछ टर्म यूज किया गया है।
स्पेरिकल, सब स्पेरिकल और इरेगुलर। स्पेरिकल मीन्स आप सभी को पता है पूरा स्पेयर रहेगा। सब स्पेरिकल मतलब थोड़ा सा कहीं ना कहीं यहाँ पर एंगुलरिटी दिखाएगा। अगेन हमारे पास है इरेगुलर, इरेगुलर मीन्स वो इरेगुलर ही रहेगा, स्फीयर नहीं रहेगा। तो हाँ, स्पेरिसिटी को हम बोल रहे हैं कितना वो अप्रोच टुवर्ड्स द स्पीयर, ठीक है, टुवर्ड्स द स्पीयर जितना वो अप्रोच रहेगा सेडिमेंट्स उसी को ही हम बोले स्पेरिसिटी। स्पेरिसिटी को भी डिफाइन करने के लिए कुछ टर्म यूज किया गया, स्पेरिकल, सब स्पेरिकल और इरेगुलर, ठीक है। यहाँ तक तो आई होप आपको सबको समझ में आ गया होगा शेप के बारे में। तो क्लास्टिक texture का जो भी नेक्स्ट एलिमेंट है उसके ऊपर डिस्कस करते हैं। जैसे हमने साइज के ऊपर देख लिया प्रीवियस वीडियो में, अभी हमने देखा शेप के ऊपर, अब हम देखेंगे उसका सॉर्टिंग के ऊपर। अब सॉर्टिंग टर्म से मना मतलब पता चलता है अरेंजमेंट के तरफ, ठीक है, किस तरह वो एक दूसरे से अरेंज है, किस तरह एक दूसरे के साथ उसका रिलेशन है, इंडिविजुअल जो भी मिनरल ग्रेन है या फिर इंडिविजुअल जो भी sediemts है, ठीक है। तो सॉर्टिंग का मीनिंग क्या है, it refers to the size range of a clastic particle, ठीक है। अब ऑब्वियसली हम क्लास्टिक texture के अंदर देख रहे हैं तो ये टर्म आने ही वाला है, क्लास्टिक मीन्स sediemts, तो sediemts पार्टिकल, ठीक है। It refers to the size range, ठीक है, size रेंज किसका, sediemts पार्टिकल का, sediemts पार्टिकल का साइज रेंज को ही हम बोल रहे हैं sorting. Constituting a sedimentary rock, कोई भी एक sedimentary rock में जो भी पार्टिकल्स है उसका साइज का रेंज को ही हम कहीं ना कहीं टर्म दे रहे हैं सॉर्टिंग, ठीक है। तो सॉर्टिंग आप सबको समझ में आ गया। बट सॉर्टिंग को भी डिफाइन करने के लिए कुछ टर्म है, मतलब उसके अंदर भी कुछ टर्म के अकॉर्डिंग हम सॉर्टिंग को डिफाइन करते हैं। अब सॉर्टिंग तो हम समझ गए, मतलब पार्टिकल का जो भी size रेंज रहेगा उसको सॉर्टिंग बोल रहे हैं। बट size रेंज भी कितना से कितना रहेगा तो उसको क्या टर्म देना है उसी के अकॉर्डिंग हम उसको क्लासीफाई करें दो टाइप में, पोरली सॉर्टेड और वेल सॉर्टेड। अब पोरली सॉर्टेड कब बोलेंगे, the rock is said to be poorly sorted, ठीक है। रॉक को हम कब बोलेंगे poorly sorted, if the size range is large. जब भी कोई भी sedimentary rock में इंडिविजुअल जो भी sediemts रहेंगे या फिर क्लास्टिक पार्टिकल्स रहेंगे उसका size रेंज अगर बड़ा रहेगा, ठीक है, बड़ा रहेगा तो ऑब्वियसली ज़्यादा आपको गैप देखने को मिलेगा। जैसे आपके पास एक कंटेनर है, इसमें आप रैंडमली बड़े बड़े साइज के आप sediemts डालते जाइए, आपको देखिए, आपको देखने को मिलेगा बहुत ज़्यादा वॉइड स्पेस इनके बीच में, ठीक है, बहुत ज़्यादा आपको गैप देखने को मिलेगा। तो इसी को ही हम बोल रहे हैं सॉर्टिंग। और जब भी आपका size रेंज बहुत बड़ा रहेगा तो आपको गैप थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा, गैप के वजह से ही हम उसको बोल रहे हैं पोरली सॉर्टेड, मीन्स इसका सॉर्टिंग अच्छा से नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा गैप आपको देखने को मिल रहा है, वैक्यूम स्पेस रह जा रहे हैं, दैट्स वाई हम इसको बोल रहे हैं पोरली सॉर्टेड। अब इस, इसका रीजन क्या है वॉइड स्पेस का, क्योंकि सब जो भी है एक साइज के हैं और ये बहुत बड़े बड़े मतलब साइज में है, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर वॉइड स्पेस रह जा रहा है, ठीक है। जिसे अगर मैं रख, बड़े बड़े रखता भी हूँ, ये देखिए आपको बीच में वॉइड स्पेस देखने को मिलेगा, ठीक है। बड़े बड़े sediemts आपके लिए मैं यहाँ पर रख रहा हूँ कोई एक कंटेनर में, तो आपको बीच में वॉइड स्पेस देखने को मिलेगा, ये देखिए। तो इसीलिए हम इसको बोल रहे हैं पोरली सॉर्टेड। पोरली सॉर्टेड कब बोलेंगे, जब भी size रेंज जो रहेगा लार्ज रहेगा। अब सॉर्टिंग का मीनिंग ही हमने देखा कि हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे sediemts का size रेंज के ऊपर, तो पोरली सॉर्टेड में क्या रहेगा, size रेंज बड़ा रहेगा। But in case of well sorted, आप टर्म से ही पता चल रहा है हम बात कर रहे हैं वेल सॉर्टेड का, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं size रेंज जो रहेगा बहुत छोटा रहेगा, नैरो रहेगा। तो यहाँ पर क्या होगा, the Rock is said to be well sorted if the size range is narrow. जब भी कोई मतलब छोटे छोटे मतलब पार्टिकल जो रहेंगे या फिर आप जो प्लास्टिक पार्टिकल्स रहेंगे छोटे छोटे, अगर वो छोटे छोटे हैं तो उसको आप अगर रैंडमली भी डालते हो तो बहुत ज़्यादा एक दूसरे से वो क्लोज होकर रहेंगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा क्लोज होकर रहेंगे। तो यहाँ पर जो आपको गैप स्पेस देखने, जैसे गैप स्पेस है एक दूसरे के बीच में बहुत कम देखने को मिलेगा, इसीलिए हम इसे बोल रहे हैं वेल सॉर्टेड। तो यहाँ पर जो वॉइड स्पेस रहेगा बहुत कम रहेगा due to its narrow size range, means smaller size range, ठीक है, साइज रेंज स्मॉलर रहेगा, इसीलिए यहाँ पर आपको वेल सॉर्टेड देखने को मिलेगा। तो आज का वीडियो में हमने डिस्कस क्या क्या किया, हमने देखा शेप के ऊपर, शेप के ऊपर हमने देखा राउंडनेस एंड स्पेरिसिटी। राउंडनेस हम किसको बोल रहे हैं, शार्पनेस एंड शार्पनेस बोल रहे हैं, किसका शार्पनेस, कॉर्नर और एज का, ठीक है, कॉर्नर और एजेस का शार्पनेस को ही हम बोल रहे हैं राउंडनेस, ठीक है। अगेन हमारे पास है स्पेरिसिटी। स्पेरिसिटी मतलब वो कोई भी पार्टिकल स्पेयर की तरफ कितना अप्रोच कर रहा है उसी को ही हम स्पेरिसिटी बोल रहे हैं। उसके बाद हमने देखा शॉर्टिंग। यहाँ पर शॉर्टिंग मीन्स हम साइज रेंज के ऊपर बात कर रहे हैं, अगर साइज रेंज बड़ा बड़ा रहेगा तो ऑब्वियसली वॉइड स्पेस ज़्यादा रहेंगे, उसे ही हम बोल रहे हैं पुअरली सॉर्टेड। बट जब बात आता है वेल सॉर्टेड का तो यहाँ पर साइज रेंज बहुत छोटा रहेगा, नैरो रहेगा, इसीलिए वॉइड स्पेस कम रहेंगे, इसीलिए हम इसको बोल रहे हैं वेल सॉर्टेड। तो ये था all about shape and sorting. इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे febric के ऊपर, ठीक है, febric के ऊपर, और उसके बाद हम नॉन क्लास्टिक जो रॉक है उसका भी देख लेंगे texture. तो ये वीडियो यहाँ पर मैं एंड करता हूँ। कुछ भी डाउट हो कमेंट कर दीजिए, दिस टॉपिक के रिलेटेड जो भी डाउट है कमेंट कर दीजिए। वीडियो अगर अच्छा लगा लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी इस तरह का कोई भी geology रिलेटेड वीडियो है आप सबसे पहले उसे देख सकें। Thank you for watching.